मेरा नाम डॉक्टर मोहिद गुप्ता है मैं एक रेटिनो स्पेशलिस्ट हूँ और आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ डायर। इसके बाद क Biraz कर रहे हैं पहले तो इसका जबाब मैं देता हूं इंडिया हमारा देश डायर। कैपिटल बन चुका है हमारे यहां साथ करोड डाइबिटिक पेशिंट्स हैं जो पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा हिंदुस्तान में और वो भी यह अर्बन डिजीज कहते हैं शेहरों में यह बिमारी बहुत ज़्यादा है सौ में इसी 14 लोग शेहरों के इस बिमारी से शिकार हैं और रूरल एरियाज में यानि गाओं में इसके तीन से आठ प्रतिशित इंसिदेंस होता है Diabetic Retinopathy के जो सबसे important risk factors हैं उनमें आता है duration of diabetes मतलब कितने साल से आपको diabetes है जितने समय जादा समय से आपको diabetes है उतना ही risk जादा है Diabetic Retinopathy डेवलप करने का बट duration से भी जादा अगर कोई और factor है जो important है वो है control of blood sugar मतलब किसी को अगर diabetes बहुत सालों से है और controlled है उसका blood sugar level persistently controlled रहता है तो उनको Diabetic Retinopathy हो सकता है ना हो बट अगर किसी को कम समय के लिए भी diabetes है और blood sugar level बहुत fluctuating है उनको Diabetic Retinopathy होने के जादा chances है जो मेरे category में complication आती है जिससे कि मेरा तालुक है और Diabetic Retinopathy है इसका मतलब आंग के पर्दे पे शुगर यानि मदुमे का असर ये एक preventable cause of blindness है अंदेपन का ऐसा बिमारी है जिसको रुका जा सकता है अगर सही समय पे हम उसकी जांच कराए इलाज कराए तो पहले मैं बताओंगा कि Diabetes में होता क्या है खून में जो शुगर की मात्रा है वो बहुत जादा बढ़ जाती है यानि हमारी बॉड़ी खून में जो ब्लड शुगर है जो ग्लुकोस है उसको युटलाइज नहीं कर पाती है उसके पर्दे में सूजन आना और कुछ ऐसी नाडियां बनना जिनकी दिवारें बिल्कुल मजबूत नहीं होती उससे आँखों के अंदर पर्दे के बीच में से खून का बहाव शुरू होना यह तीन मुख्य कारण है जिससे की आँखों में अंधापन होता है Diabetic Retinopathy की वज़ दिवार जाते हैं अब इसमें होता क्या है पेशन को मरीज को जो लक्षन सामने आते हैं निगा का कम होना या आँखों के आगे जाले आने, जाले इन असेंस कि आँखों में पर्दे से कभी-कभी खून जो है वो लीक होता है, जो आँखों के आगे आता है, और उसी की वज़े से पेशन को ऐसा लगता है कि आँखों के आगे कुछ तैर रहा है, निगा एकदम से सुबह उठे चली या पर्दे में सूजन के कारण आँखों की नजर का कम होना, सूजन के मुखे कारण आँखों में खून का आना पर्दे में या फिर पर्दे में चिकनाई जमा होनी, यह सारे कारण आपको अंधा बना सकते हैं, आपकी निगा को कम कर सकते हैं डापटिक रेटिनोपैती में अब इसमें जो early stages होती है diabetic retinopathy की उसमें ये सारी चीज़ें reverse की जा सकती है या अगर आपने time lead किसी retina specialist को दिखाया है और अपनी जांच कराई है परदे की जो कि दवा डालके पुतली फैला के परदे की जांच की जाती है आम तोर पे ये जांच करने में समय लगता है और एक retina specialist जो होता है वो एक paint surgeon होता है इस चीज़ की जांच करने में भी और इसका इलाज करने में भी और मुझे इस बात को बताने में शेयर करने में खुशी है कि मैक्स हॉस्पिटल बठिंडा में as a retina surgeon I can proudly say this हम लोगों के पास हर तरह का scan, angiography और surgical retina की सारी facilities है तो हम जो भी मरीज आता है तो हमको personally guide करता हूँ कि कैसे इलाज कराना है क्योंकि इसका इलाज लंबा है ये बिमारी ऐसी है जो ना एक दिन में कभी हुई है और ना ही एक दिन में ठीक होगी ये 20 साल, 15 साल, 10 साल की शुगर के बाद होती है और इसको ठीक होने में भी समय लगता है बट अगर persistently और लग के इसका इलाज किया जाए तो इस बिमारी को रोका भी जा सकता है और पूरी तरह से control भी किया जा सकता है कहने का मतलब अगर आपको ये शुगर की बिमारी है तो आपको हर 6 महीने में एक बार रेटिना स्पेशलिस्ट को मिलके अपना परदा चेक कराना है चाहे आपको कोई दिक्कत है या नहीं है क्योंकि अगर आप ऐसर करेंगे तो अरली स्टेजीज वाली बिमारीों को भी डॉक्टर से, सही डॉक्टर का मतलब ये एक रेटिना स्पेशलिस्ट को दिखाने वाली बिमारी है आम जनरल आँखों के डॉक्टर हो सकता है इसको ना देख पाएं तो ये बहतर है कि आप एक ट्रेंड, कॉलिफाइड रेटिना आँखों के परदे के विशेशगे एक रेटिना स्पेशलिस्ट के पास ही इस बिमारी के इलाज के लिए जाएं अरली स्टेजीज में जिन मरीजों को सिर्फ दवा की जरूरत है उनका दवा से अपरेशन के सुविदा अपलब्ध है हर तरह के हमारे पास एक्विपमेंट अपलब्ध है तो हम उनका भी इलाज अच्छे से यहां पर कर सकते हैं तो फैक्टर क्रिटिकल यही रह जाता है कि आप कितना अवेर हैं तो मेरी आप सबसे गही गुजारिश है कि आप समय पे इस बिमारी का अगर ध्यान देंगे तो यह पूरी तरह से प्रिवेंटिबल बिमारी है कहने का मतलब इसको पूरी तरह से रोका जा सकता है ओली थेंग इस यू आफ तो बी केरफूल अबाट यर डिजीज क्या जाओ झाल